Hello everyone, welcome to the channel Go to Success. और आज के इस वीडियो में हम करेंगे मई 2021 से संबंधित Current Affairs. तो ज़्यादा समय वेस्ट ना करते हुए शुरू करते हैं। हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व सुंदरलाल बहुगुणा का निधन हुआ है। वह थे, क्या थे वो? पर्यावरणविद थे, वैज्ञानिक थे, गणितज्ञ थे या गायक थे? तो वो थे पर्यावरणविद। हाल ही में किस टीम ने महिला चैंपियनशिप लीग 2021 ट्रॉफी जीती है? बार्सिलोना, चेल्सी, लियोन या रोजनगार्ड? ऑप्शन ए इसका सही आंसर है बार्सिलोना। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? 21 मई को, 22 मई को, 24 मई को या 25 मई को? 22 मई को। हाल ही में पिनराई विजयन किस राज्य के दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं? कर्नाटक, केरल, झारखंड या छत्तीसगढ़? Option B Kerala. प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब मनाया जाता है? अभी कुछ ही दिन पहले आया था ना, आप लोगों ने स्टेटस पे भी देखा होगा। 21 मई, 19 मई, 22 मई या 20 मई? तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए 21 मई को अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस मनाया जाता है। कौन व्यक्ति हाल ही में पाकिस्तान के नए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार एनएसए नियुक्त हुए हैं? मोईद यूसुफ। हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे जगन्नाथ पहाड़िया का निधन हुआ है? तो ये भी ऑप्शन आ सकता है कि जगन्नाथ पहाड़िया किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं। इसका ऑप्शन है राजस्थान। जगन्नाथ पहाड़िया राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं। प्रतिवर्ष विश्व मधुमक्खी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व मधुमक्खी दिवस 20 मई को मनाया जाता है। ये इम्पोर्टेंट है आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए, क्योंकि D triple S B P G T वगैरह में भी कई बार Current Affairs 4 से 5 प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। हाल ही में कौन मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स एमएमए में खिताब जीतने वाली पहली भारतीय मूल के फाइटर बने हैं? अर्जुन भुल्लर। ठीक है, राजेंद्र चौहान, अर्जुन भुल्लर। तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर है अर्जुन भुल्लर। कौन व्यक्ति हाल ही में सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया के नए प्रमुख बने हैं? उदित मेघवाल, रियान खान, सतोशी उचिदा या राजेश तंवर? तो Satoshi Uchida Suzuki motorcycle India के प्रमुख बने हैं।
नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस कब मनाया जाता है? 18 मई को। प्रतिवर्ष विश्व दूरसंचार दिवस कब मनाया जाता है? 17 मई को। हाल ही में कौन भारतीय मूल की महिला अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन की वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त की गई थी या नियुक्त की गई है, सॉरी थी नहीं, भारतीय मूल की महिला अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन की वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त की गई नीरा टंडन। हाल ही में किससे किसने इटालियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2021 में महिला एकल का खिताब जीता? ईगा स्वीतेक। हाल ही में किसने इटालियन ओपन टूर्नामेंट 2021 में पुरुष एकल का खिताब जीता? राफेल नडाल। ठीक है, महिला एकल में ईगा स्वीतेक और पुरुष एकल में राफेल नडाल। टेनिस टूर्नामेंट की बात हो रही है ये। ये भी पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा प्लेयर टेनिस से संबंधित है या राफेल राफेल नडाल है जो वो किस खेल से संबंधित है, ऐसे भी प्रश्न पूछा जा सकता है। प्रतिवर्ष विश्व उच्च रक्तचाप दिवस कब मनाया जाता है? सत्रह मई को। कौन व्यक्ति हाल ही में बाटा इंडिया के नए सीईओ बने हैं? गुंजन शाह बाटा इंडिया के नए सीईओ बने हैं। मिस यूनिवर्स 2021 का खिताब किसने जीता? एंड्रिया मेजा ने। ऑप्शन सी एंड्रिया मेजा। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय डेंगू दिवस 16 मई को मनाया जाता है। कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय महिला क्रिकेट टीम की मुख्य कोच बनी है? रमेश पवार। जो रमेश पवार जी हैं वो महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच बने हैं। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस 15 मई को मनाया जाता है। कौन सा स्थान हाल ही में पंजाब का नया जिला बना है? मलेरकोटला। मलेरकोटला पंजाब का नया जिला बना है। कौन से नंबर का? तेईसवां। ठीक है, तेईसवां जिला बना है पंजाब का। ये भी पूछ सकते हैं मलेरकोटला का संबंध किस राज्य से है, ठीक है, कौन से नंबर का जिला बना है। कौन व्यक्ति हाल ही में संयुक्त राष्ट्र के मानवीय मामलों की एजेंसी के प्रमुख बने? Martin Griffiths. कौन व्यक्ति हाल में Bharat pumps and compressor limited के नए अध्यक्ष और प्रबंधक निर्देशक बने हैं? अरुण कुमार सिंह। बीपीसीएल के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक बने हैं अरुण कुमार सिंह। हाल ही में किस भारतीय मूल की महिला ने विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 जीता है? शकुंतला हरक सिंह। शकुंतला हरक सिंह। हाल ही में कौन शेख जायद बुक पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय बनी है? ताहिरा कुतुबुद्दीन। ताहिरा कुतुबुद्दीन ने शेख जायद बुक पुरस्कार जीता है।
हाल ही में किस देश के खिलाड़ी विजय वाटलिंग ने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है? न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं। यहाँ पर यह भी पूछा जा सकता है कि विजय वाटलिंग का संबंध किस खेल से है? क्रिकेट से है। किस देश से है? न्यूजीलैंड से है। और ये तो प्रश्न है ही आपके सामने कि यहाँ से संन्यास लेने की घोषणा किस खिलाड़ी ने की है। हाल ही में कौन डिजिटल बाढ़ रिपोर्टिंग प्रणाली के इस्तेमाल करने वाला पहला राज्य बना है? वो बना है असम। असम डिजिटल बाढ़ रिपोर्टिंग प्रणाली का इस्तेमाल करने वाला पहला राज्य बना है। ये भी पूछा जा सकता है कि कौन से राज्य में पहली बार या सबसे पहले डिजिटल बाढ़ रिपोर्टिंग प्रणाली का इस्तेमाल किया गया? असम। हाल ही में किस राज्य की प्रथम राजस्व मंत्री के आर गौरी अम्मा का 102 वर्ष की उम्र में निधन हुआ है? केरल की राजस्व मंत्री रही हैं, ठीक है, पहली राजस्व मंत्री। अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस कब मनाया जाता है? 12 मई को। कौन व्यक्ति हाल ही में आरबीआई के नए कार्यकारी निदेशक नियुक्त किए गए हैं? Jose J Kattoor. Jose J Kattoor Reserve Bank of India के नए कार्यकारी निदेशक नियुक्त किए गए हैं। प्रतिवर्ष राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस कब मनाया जाता है? 11 मई को। हाल ही में किसे अप्रैल 2021 का ICC men's player of the month का पुरस्कार मिला है? बाबर आजम। फ्रेंड्स, इसको हम सीधे आंसर इसलिए बता रहे हैं ताकि वीडियो लंबी ना बने और कम समय में हमारे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएं। ठीक है, अप्रैल 2021 का ICC men's player of the month का पुरस्कार किसको मिला है? बाबर आजम को। इनका संबंध किससे है? क्रिकेट से है, है ना, इंडियन क्रिकेट काउंसिल। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने प्रतिवर्ष मनोज दास अंतर्राष्ट्रीय साहित्य पुरस्कार देने की घोषणा की है? ओडिशा ने। हाल ही में हिमंत बिस्वा शर्मा किस राज्य के नए मुख्यमंत्री बने हैं? असम। मदर्स डे कब मनाया जाता है? मई के दूसरे रविवार को, मई महीने के दूसरे रविवार को। हाल ही में किसने Laureus world sports women of the year 2021 जीता है? नाओमी ओसाका। नाओमी ओसाका ने Laureus world sports women of the year 2021 जीता है। हाल ही में किसने Laureus world sportsman of the year, ये स्पोर्ट्स वुमेन थी नाओमी ओसाका, कई बार इनका उसमें भी पूछ लिया जाता है कपल करके ना, पेयर्स में, कि किसने किसने जीता है, ठीक है, राफेल नडाल। ओके, हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व वनराज भाटिया का निधन हुआ है, वो क्या थे? वनराज भाटिया का संबंध किससे ऐसे पूछा जा सकता है? संगीत से उनका संबंध रहा है, वो संगीतकार थे जिनका अभी निधन हो गया है, वनराज भाटिया। प्रतिवर्ष विश्व थैलेसीमिया दिवस कब मनाया जाता है? आठ मई को विश्व थैलेसीमिया दिवस आठ मई को मनाया जाता है। हाल ही में एन रंगास्वामी कौन सी बार पुडुचेरी के मुख्यमंत्री बने? चौथी बार। एन रंगास्वामी कौन सी बार पुडुचेरी के मुख्यमंत्री बने? चौथी बार। हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व अभिलाषा पाटिल का निधन हुआ है, वह कौन थी? अभिनेत्री थी। कौन व्यक्ति हाल ही में तमिलनाडु के नए मुख्यमंत्री बने हैं? M K Stalin. M K Stalin का संबंध किससे है? तमिलनाडु से है, वो तमिलनाडु के नए मुख्यमंत्री बने हैं। किस पार्टी से संबंधित है ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है। हाल ही में ममता बनर्जी लगातार तीसरी बार किस राज्य की मुख्यमंत्री बनी है? पश्चिम बंगाल। ये तो शायद आपको याद ही हो। हाल ही में किसने विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का खिताब जीता? मार्क्स सेल्बी। ठीक है, मार्क्स सेल्बी ने स्नूकर चैंपियनशिप 2021 का खिताब जीता। प्रतिवर्ष विश्व अस्थमा दिवस कब मनाया जाता है? मई महीने के पहले मंगलवार को। ठीक है, मई महीने के पहले मंगलवार को विश्व अस्थमा दिवस मनाया जाता है। कौन व्यक्ति हाल ही में राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के नए कार्यकारी अध्यक्ष बने हैं? प्रफुल्ल चंद्र पंत। प्रफुल्ल चंद्र पंत हाल ही में राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के नए कार्यकारी अध्यक्ष बने हैं। हाल ही में किस देश के खिलाड़ी थिसारा परेरा ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है? श्रीलंका के। तो ये भी आ सकता है, थिसारा परेरा, थिसारा परेरा का संबंध किस खेल से है और किस देश से है? ठीक है। हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व विक्रमजीत कंवरपाल का निधन हुआ है, वह कौन थे? विक्रमजीत कंवरपाल अभिनेता थे। हाल ही में कौन बीपी कानून को की जगह आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर बने हैं? यानी कि टी रविशंकर। ये एक नाम है बीपी कानूनगो, इनकी जगह पर आरबीआई का डिप्टी गवर्नर बनाया गया है टी रविशंकर को। प्रतिवर्ष विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? तीन मई को।
प्रतिवर्ष विश्व हास्य दिवस दो मई को। ठीक है। हाल ही में कौन सड़कों पर चालक रहित कारों की अनुमति देने वाला पहला देश बना? ब्रिटेन। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है? एक मई को। कौन व्यक्ति हाल ही में बजाज ऑटो के नए चेयरमैन बने हैं? नीरज बजाज। नीरज बजाज बजाज ऑटो के नए चेयरमैन बने हैं। कौन वन्य अन्वेषक पुरस्कार के लिए चुनी जाने वाली प्रथम भारतीय महिला बनी है? कृति कारंत। हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व रोहित सरदाना का निधन हुआ है, वे कौन थे? पत्रकार थे। कौन व्यक्ति हाल ही में भारत के अगले वित्त सचिव नियुक्त किए गए? टीवी सोमनाथन। टीवी सोमनाथन वित्त सचिव नियुक्त किए गए हैं। हाल ही में कौन सीमा सड़क संगठन बीआरओ की प्रथम महिला कमांडिंग अधिकारी बनी है? वैशाली हिवासे। ठीक है, ऑप्शन डी है इसका आंसर। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया जाता है? 29 अप्रैल को, उनतीस अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस। Thank you so much. आज के इस वीडियो में इतना ही। बाकी अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। फ्रेंड्स, इसी तरह के जीके, Current Affairs, साइकोलॉजी और हिंदी के जो भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं, इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, वो लेकर हम हाजिर हैं अपने YouTube channel Go to Success पर। अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you.